हेलो एब्रिवन आज हमारे नए लेक्षर की तरफ आगे बढ़ेंगे इसे में आपको बताऊंगा बॉन्ड के बारे में हमारा नेयर टॉपिक जो स्टार्ट हो रहा है वो क्या हो रहा है बॉन्ड मैंने आपको बताई तः, डिसकस कहा था कि इस मॉडिल में बॉडिल नम्बर थी जो था मैं आप से शियर डिसकस करूँगा, जो शियर जो रहागा सबसे जादा important रहेगा share discuss करूँगा फिर मैं आपसे bond के बारे में discuss करूँगा और last time मैं आपसे torsion के बारे में भी discuss करूँगा तो share I hope आपको समझ में आया होगा यती भी चीज़े मैंने बताई stir ups वगरा के बारे में spacing के बारे में design के बारे में मैंने जो भी चीज़ बताई share reinforcement के बारे में I hope कि आपको वो समझ में आय होगी कुछ हद तक ठीक है अब next आपन बात करेंगे यापर bond के बारे में तो basically bond का पहले meaning समझ लिए bond का मतलब क्या होता है bond का मतलब यह होता है कि कोई भी 2 material है वो आपस में कैसी bonding कर रहे है उसी को हम क्या बोलते है bond बोलते है तो यहाँ पर अगर मैं RCC की बात करूँगा minimum 2 material की बात करूँगा अगर मैं RCC की बात करूँगा तो यहाँ पर 2 component कौन को और से पहला है concrete और दुसरा क्या आपके पास steel concrete जो होता है generally उसको देखते है compression zone में steel को हम देखते है generally tension zone में तो यह दोनों के बीच में अगर bond नहीं होगा तो problem क्या हो सकता है और अगर bond होगा तो फायदा क्या हो सकता है इसके बारे हम बात करते है तो basically हम जब भी analyze करते है RCC को हम जब भी analyze करते है जब भी design करते है वहाँ पर हमारे एक assumption ही होता है कि concrete और जो हमारे पास reinforcement है यह दोनों के बीच में क्या है हमारे पास एक perfect bond बना होगा है ठीक है perfect bond बना होगा है मतलब यहाँ पर आपके पास जो भी slipping होगी दोनों material के बीच में tensile है आपके पास reinforcement है reinforcement के चारो और surrounding में क्या है आपके पास आपके पास concrete है तो क्या होगा आपके पास अगर perfect bond नहीं होगा तो क्या होगा वहाँ पर slipping हो जाएगी मतलब आपके पास जैसी actual force वगरा लगा तो reinforcement क्या हो जाएगा बाहर आजाएगा concrete का वहीं वहीं का वहीं रहा जाएगा लेकिन ऐसा हम क्या बोलते हैं ऐसा हम नहीं मानते हैं हम assume करके चलते हैं और हम यहाँ पर बोलते हैं जब भी हम analyze करते हैं हम वहाँ पर कहते हैं कि हमारे पास हम assumption लेके चलते हैं कि concrete और जो reinforcement है दोनों के बीच में क्या है आपके पास perfect bond है मतलब वहाँ पर दोनों के बीच में no slippage condition है ठीक है दोनों आपके पास perfectly bond है slipping वहाँ पर नहीं होगी अब basically होगा क्या तो अगर perfectly bond है तो bond क्या करेगा आपके पास आज जो भी आपके पासwoman आपके पास रीकांट जो ए जो आपके पास steel में आज जैसे हमानली जो भी axial force लगाए है जो भी अक्षिल फोर्स लगाए है वह क्या करेंगा है एस टील उसको ट्रांसफर कर देगा किस पर concrete पे उसको ट्रांसफर कर देगा और वहीं से हमारे पास क्या होगा एक जो RCC जो होता है concrete और आपके पास जो reinforcement होता है वो कैसे behave करता है as a composite आपके पास कैसा material वहाँ पर behave करता है ठीक है दोनों का अलग-अलग behave नहीं करते हैं दोनों bond क्या करता है दोनों को यहाँ पर मैंने reinforcement डाल दी ठीक है तो यह दोनों के बीच में concrete और जो reinforcement है यह दोनों के बीच में क्या हो रहा है यहाँ पर एक perfect bond देखने को मिलेगा और यहाँ पर जो यहाँ पर आपके पास जो force होती है ठीक है steel reinforcement में जो यहाँ पर टेंसाइल फोर्स आती है अपन जब भी अनलाइस करते हैं हम यहाँ पर देख्या देख्या है हम यहाँ पर टेंसाइल फोर्स बना दें 0.87 f5 करके हम यहाँ पर शो करते हैं इस्ट्रेस को इंटु अगर मैं area क्या करते हम तो वह क्या हो जाएगा तो यह यही पर टेंसाइल 5 हो जाएगा तो फोर्स करता है आपके पास वा जो strain आएगा RCC के अंदर और आपके पास concrete के अंदर जो strain आएगा RCC के अंदर वो दोनों क्या हो जाएगा आपके पास same as the same behave करेगा उसको हम बोलते हैं जो strain compatibility हमने पहले भी देखा था तो यहां से आपके पास क्या बोलते हैं हम इसमें हम बोलते हैं कि यहां पर आपके पास perfect bond क्या हो रहा है यहां पर exist हो रहा है ठीक है अब आपन बात करते है perfect bond की तो बात ठीक है bond से इक होगा आपके पास concrete और जो reinforcement वो कैसे ऐसा behave करेंगे as a composite material behave करेंगे RCC कैसे behave करेंगे as a composite material behave करेंगा तो यहाँ पर एक term आता है bond stress bond stress ठीक है बहुत important term है इसका अपने analyze करेंगे bond stress होता है basically bond stress क्या होता है it is the it is the shear stress it is the shear stress developed between developed between steel and concrete it is the shear stress developed between steel and concrete along the along the length of the bar along the length of the of the bar ठीक है तो अभी आप बोलोगे कि sir shear stress आया कैसे हम तो यहाँ बॉन्ड पढ़ने shear stress तो हमने पहले पढ़ चुके है हमने shear में तो यहाँ पर मैं आपको shear stress कही एक आगे का part पढ़ाऊंगा जो कि हम बोलते है bond इसके बार में हम देखेंगे कि bond stress बेसिकली होता या ठीक है बेसिकली जो बॉन्ड stress जो है ठीक है ये क्या होता है आपके पास जो tutorial force अभी मैंने आपको पता है reinforcement में क्या है आपके पास बैसिकली उर्लाँ आ पनिकली आहां पर अगर अगर मान लीजे आपके पास unbalanced क्या हो आपके पास अगर bending moment यहाँ पर generate हो रहा है unbalanced क्या हो रहा है आपके पास bending moment generate हो रहा है मतलब किसी एक section में क्या हो रहा है bending moment जादा आ रहा है दूसरे section में bending moment क्या हो रहा है कम आ रहा है इसका मतलब यह है कि किसी एक section में tensile forces जादा आ रही है और दूसरे section में tensile forces कम आ रही है, तो अगर यहां पर unbalanced bending moment या फिर tensile forces या compressive forces, unbalanced यहां पर हमें देखने को मिल रहा है, तो उस case में क्या generate होगा, उस case में आपका यहां पर bond stress भी वहां पर generate होगा, ठीक है, तो इसके बारे में हम analysis करेंगे, bond का, कि मैं इतनी सारी जो चीज़ें ब 2104 फिरिश यहां पर इसका mतलब क्या है, तो यहां पर एक-एक करके समझेंगे, तो सबसे पहले मैं क्या ले लिया, एक यहां पर मैंने, एक यहां पर मैंने RCC का एक beam ले लिया, ठीक है, मैंने क्या ले लिया है, और generally, beam मैं आपके पास जो loading होते है, वो कैसे type होते है, आप कि जो slab अगेर आपके पास जो act करता है वो कैसा force लगाता है generally वो यूदेल ही लगाएगा समझ में आ रहा है चलिए अगर मैं इसका normal क्या हो गया है simply support beam हो गया अगर मैं इसका bending moment diagram बनाऊ अगर मैं इसका bending moment diagram बनाऊ तो bending moment diagram कुछ ऐसा बनेगा this is your positive ठीक है यह कि आपके पास ST reinforcement है और अगर मैं इसका shear force diagram बनाऊंगा तो इसका shear force diagram बनाऊंगा तो इसका बनेगा इस टाप से बनेगा this is your BMD and this is your SFD clear है यहां तक यह वाला analysis मैं आपको shear में भी करके बताया था सबसे पहले lecture में module number 3 के चलिए आगे बढ़ते हैं मैंने क्या बोला कि यहां पर अगर कोई unbalance bending moment unbalance यहां पर tensile forces के बात की मतलब मैंने आपको बोला कि कोई एक ऐसा section है जहां पर bending moment जादा आ रहा है कोई एक ऐसा section है जहां पर bending moment कम आ रहा है similarly उस section में आपके पास forces एक section में ज्यादा आ रही है एक section में कम आ रही है तो वहां के case में जहां आपके पास unbalance bending moment है वैसे वाले case में क्या होगा आपके बाँट stress के होगे वहाँ पर develop होंगे तो sir कैसे आ सकते हैं unbalance कैसे आ सकते हैं तो देखें यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ यहाँ पर मैंने एक section लिया ठीक है मैंने यहाँ पर एक section लिया और दूसरा section में हाँ ले रहा हूँ ठीक है this is my one one and this is my two two section दोनों की बीच का distance मैंने बोल दिया यह वाले distance में ले लिया कितना dx क्लियर चलिए यहाँ पर देखिए bending moment अगर मैं देखूं BMD में तो first वाले section में आपके पास moment आ रहे हो कितना आ रहे है आपके पास M इस point पर आपके पास bending moment कितना दिख रहे है आपको let's suppose I say M तो आप यह देखिए कि यह वाला जो point जो cut bending moment डियाग्राम में आप देखिए यह M से क्या हो रहा है कुछ ज्यादा value यहाँ पर देखने को मिल रही है तो यह कितना हो जाएगा this will be your M plus DM यह वाला analysis में share में भी करा चुका हो एक और बार देख लोगे तो मज़ा आ जागा आप लोगो समझ में आ जागा easily ठीक है अब मैं क्या किया यहाँ पर आप देखिए यहाँ पर आपको आपको यहाँ पर bending moment देखने को मिल रहा है तो मैं यह वाला जो section है dx की span length है यह दोनों section को उठा के मैं थोड़ा सा बड़ा में बना लेता हूँ तो यहाँ पर इसको मैं थोड़ा two section this is your first section and this is your second section ठीक है तो यहाँ पर आपके पास जो moment जो आया है यहाँ पर जो bending moment है उसको मैं क्या रिप्रेजेंट किया हूँ उसको मैं किस से रिप्रेजेंट किया हूँ उसको मैंने रिप्रेजेंट किया है m से similarly second section में मैंने जो यहाँ पर bending moment जो रिप्रेजेंट किया ह उसको मैं represent किया हूँ M plus DM से और दोनों की length कितनी है हमारे पास? DX, clear? तो अगर मैं बात करूँ यहाँ पर, since यहाँ पर हमारे पास bending moment क्या हो रहा है? हमारे पास unbalanced bending moment मिल रहा है, मतलब एक section पर bending moment क्या है? हमारे पास जादा है, दूसरे section पर bending moment हमारे पास क्या है? कम है, तो अगर bending moment जादा है, तो forces भी जादा होगी, bending moment कम है, तो क्या होगा वहाँ पर? forces भी क्या होगी? कम होगी, तो अगर मैं बात करूँ इसकी, अगर मैं इसकी बात करूँ, तो यहाँ पर अगर मैं देखूँ, तो अगर बाद लिए बीच में आपके पास क्या है कुछ? न्यूटरल एक्सिस है, बीच में क्या आपके पास? एक न्यूटरल एक्सिस है अगर मैं यहाँ पर stress diagram बनाऊ stress diagram बनाऊ तो यह क्या है हमारे पास? यह stress diagram ऐसा बनेगा compressions zone है, उपर वाले क्या आपके पास? compressions zone है, तो यहाँ पर stress diagram थोड़ा सा बढ़ा देखने को मिलेगा ठीक है? तो यह क्या आपके पास? compressive force आएगी, तो यहाँ पर यहाँ पर since bending moment जादा है, तो force भी क्या होगी? जादा हैगी, that is C plus DC similarly, यह क्या आपके पास reinforcement है, तो यहाँ पर आपके पास axial force देखने को मिलेगा, tensile force देखने को मिलेगा कौन सा? T, और since यहाँ पर bending moment जादा है, तो यहाँ पर forces देखने को मिलेगा, वो थोड़ा comparatively जादा देखने को मिलेगा, T से that is your T plus dt, यह चीज़ भी मैंने आपको पहले समझा दिया था, ठीक है, तो यहाँ पर आपके पास अच्छे पहली चीज़ देख ले ना, यह पहले शुरू में rectangular है ना, यह पहले शुरू में rectangular है, फिर पाराबोलिक, clear? चलिये, अब यहाँ पर, अगर मैं मोमेंट की बात करूँ, तो दोनों की बीच का distance कितना हो जाएगा, लिवर आम, यह भी दोनों की बीच का distance कितना हो जाएगा आपके पास, लिवर आम, तो अगर मैं फॉर्स section की बात करूँ, add one one section की बात करूँ तो moment कितना हो जागा आपके पास force into liver arm, मैं tension zone से ले रहाँ, compression zone से भी ले सकते हो, बट अभी हम tension zone का analyze करेंगे आपर similarly add two two section पर कर मैं देखूँ, तो moment कितना है आपके आपके पास, m plus dm, और ये कितना हो जागा आपके पास, force into liver arm तो ये कितना हो जागा, d plus t plus dt into liver arm, liver arm तो सेम ही है clear, तो यहां से अगर मैं two, इसको मैं बोलो है, equation number one इसको मैं बोलो है, equation number two equation number two minus one करूँगा मैं अगर मैं equation two minus one किया, तो कितना हो जागा this will be your m plus dm into liver arm minus sorry, not liver arm m plus dm minus m equals to t plus dt into liver arm minus t into liver arm तो यहां से आपके को बताईए, यह कितना मिलेगा, this will be your dm equals to, कितना हो जागा यह dt into liver arm, तो यहां से अगर मैं dt निकाला हूँ, dt कितना हो जागा हमारे पास, this will be your dm upon la, समझ में आया, तो यहां पर आपके पास जो additional मैं जो देख रहा हूँ, यहां पर additional जो force आई है, वो किसके बराबार आई है, दोनों के difference of the bending moment divide by कि आपके पास, जो liver arm था, उसके बराबर आई है, समझ में आ रहा है, ठीक है, यह वाली चीज़ मैं आपको share में भी आपको पढ़ाया था, जो मैं आपको समझा रहा था, वहाँ पर share stresses के बारे में, share stress distribution के बारे में, ठीक है, अब यहां पर मैं क्या कर रहा हूँ, मैं आपको बोला, bonding के बारे में बात करे हैं, bonding मतलब किसके बारे बात करे हैं, हम यहां पर reinforcement on concrete की bonding के बारे बात करे है तो मैं क्या क्यों हूँ, यह मैं reinforcement को उठाया, यह मैं reinforcement को उठाया, और मैं अलग से मैं देख रहा हूँ, reinforcement की analysis कर रहा हूँ, ठीक है, reinforcement को मैं उठा के, यहाँ पर मैं किसके analysis कर रहा हूँ, ठीक है, तो यह मेरे पास क्या है, bar है, ठीक है, यह क्या है मेरे पास, एक steel का क्या है, बार यहाँ पर मैं देख रहा हूँ कि हमारे पास यहाँ पर जो tension जो आ रहा है वो कितना रहा है हमारे पास T का और similarly right side में देखा तो यह कितना रहा है हमारे पास T plus dt का ठीक है यहाँ पर क्या हो रहा है हमारे पास यहाँ पर हमारे पास section 1-1 में कितना आ रहा है हमारे पास tensile force T section 2-2 पर हमने देखा यहाँ पर कितना आ रहा है T plus dt का क्या रहा है यहाँ पर tensile force आ रहा है तो अब देखिए यहाँ पर, अब condition समझें हमेशे ऐसी case होगा, क्योंकि आपके पास जैसे आप support से दूर जाएंगे bending moment बढ़ते जाएगा, bending moment बढ़ते जाएगा तो यहाँ पर आपके पास जो force होगी वो ज्यादा मिलेगी section में similarly यहाँ की force क्या होगी, आपके पास कम मिलेगी तो अब क्या होगा तो अगर bond नहीं हो अगर आपके पास bond नहीं हो steel और concrete के बीच में तो आप यहाँ पर देख रहे हो कि इस side आपके पास force जादा दिख रही है और इस side आपके पास force क्या दिख रही है आपको कम दिख रही है, तो यह क्या करेगा equilibrium condition में है कि यह वाला steel, नहीं, यह क्या करेगा right side travel करना start कर देगा और right side travel करना start कर दिया तो क्या हो जाएगा आपके पास यहाँ पर यह concrete से क्या हो जाएगा आपके पास दूर होते जाएगा तो यहाँ पर क्या होगा, आपके पास slipping condition अकर हो जाएगी, अगर आपके पास bond अगर आपके पास perfectly bonded नहीं है condition आपके पास occur हो जाएगी लेकिन आप जनरली बताइए RCC के अंदर ऐसा हो सकता है कि reinforcement right side ही चले गया और concrete वहीं कम ही रह गया ऐसा नहीं हो सकता है क्यों क्योंकि concrete और tension sorry concrete और steel reinforcement मिल की क्या बना रहे हैं वहाँ पर एक bond बना रहे हैं ठीक है और bond अगर मैं बना रहा हूँ तो आपके पास since यह वाली force कहां जा रही है equilibrium में नहीं unbalanced है right side में जा रही है तो आपके जो bond stress जो आएंगे वो कहां पर act करेंगे वो उसके opposite side में क्या करेंगे वहाँ पर stress क्या होंगे generate होंगे ठीक है और यह क्या है आपके पास यह उसका stress क्या कर रहे है उसको equilibrium condition में लाने की क्या कर रहे हैं कोशिश कर रहे हैं उसको हम बोलते हैं this is your bond stress that is tau bd ठीक है tau bd क्यों बोल रहे हैं क्योंकि यह आपके पास stress है bond का stress है that is your developed bond stress ठीक है और यह क्या कर रहे है तो इसके पूरे surface पे concrete से पूरा surrounded आपका enforcement ऐसा तो नहीं, concrete इस portion में इस portion में नहीं है, आपका enforcement के चारो तरफ आपके पास क्या है, concrete क्या है, surrounded है, तो इसके पूरे surface पे क्या करेगा आपके पास, यह आपका bond stress क्या करेगा, आपके पास develop करेगा, और वो इस site पे develop करेगा, उसको resist कराने के लिए, सिर्फ ये dt को resist कराने के लिए bond stress कहां पर generate करेगा, इस site पर क्या करेगा, generate करेगा, समझ में है, और एकर मैं strength की बात करूँ, जो bond strength की बात करूँ, तो bond strength किसके बराबर हो जाएगी, ये कितना force resist करेगा, जो additional force है, कितना dt, equilibrium में लाने के लिए, हम जो stresses जो आरहे हैं, उसकी strength है, मतल़ जो force है, कितनी force की बराबर होगा ताकि आपके पास equilibrium के बराबर हाई, व yapt it के बराबर ये होगा, क्योंकि तो यही तो क्या आयापके पास condition में लाने के उसको कोशिश कर रहा है तो अगर मैं bond strength बोलूँ bond strength कितना हो जाएगा आपके पास bond strength कितना हो जाएगा आपके पास stress into area stress कौन सा है आपके पास यह वाला bond stress that is your tau bd strength मतलब force की बात करो मैं यहापर ठीक है मैं यहापर आपका force के बारे बात कर रहा हूँ तो यह जो force है वो इसके बाराब हो जागा है stress into area stress कौन सा आपके पास tau bd और अगर मैं area की बात करूँगा तो कौन सा area लोगे आप cross sectional area लोगे क्या आप normal area लोगे क्या आप surface area लोगे अगर मैं stress है वो पूरा around the surface act कर रहा है तो यहाँ पर आपके पास जो आप जो area लोगे वो कौन सा लोगे वो लोगे आप surface area ठीक है यहाँ पर क्या लोगे आप surface area तो bond stress किसके बराबर है हमारे पास dt के बराबर है और bond stress के हमारे पर tau bd और अगर मैं surface area की बात करूँ अगर मैं surface area की बात करूँ तो कितना हो जागा हमारे पास surface area कितना होता है 2 pi r into आपके पास जो length है तो हमारे पास यह मैं length कितने की लिए हो मैं dx की length है ठीक है हमारे पास यह जो length है कितनी लिए हो मैं Dx वाले section को analyze कर रहा हूं, this is your first section, this is your second section, तो मैं Dx की length को analyze कर रहा हूं, तो length कितनी हमारे पास? Dx, surface area कितना हमारे पास? 2πr into, ये कितना हमारे पास? Dx, ठीक है? और ये तो एक बार का हुआ, ये क्या हुआ आपके पास? ये ऐसा एक बार का हुआ, और इसके पीछे-पीछे और भी तो बार्स होँगे, तो है नहीं किसी वे आप एक ही बार लगाओ, कि longitudinal reinforcement कितनी होती है? एक के बाद 4 reinforcement of 20 mm, 5 reinforcement of 16 mm, ऐसा होता है न, तो इसके पीछे-पीछे और बार्स होगी, तो ये कितना हो जाएगा? इन्टू, यहाँ पर आजाएगा N, इन्टू कितना हो जाएगा? मतलब N number of bars, तका मैं DT की बात करूँ, तो DT कितना हो जाएगा हमारे पार? ताउ BD, इन्टू, 2 इन्टू R को मैं क्या लेख सकता हूँ? डायमेटर लेख सकता हूँ, 2 इन्टू रेटेस होता है डायमेटर, और डायमेटर किसका? यह हमारे पास जो आम जो reinforcement जो डाल रहे हैं, तो उसकी डायमेटर को मैं कितना ले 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 रहा हूँ? उसकी डायमेट हमारे पास आया कितना dt का कितना है हमारे पास τाउ BD into N into dx into 5 ठीक है ये equation को मैं बोल तरहा हूँ 1 और इसको मैं बोल तरहा हूँ 2 तो अगर मैं दोनोई equation को अगर मैं equate करूँ equating 1 and 2 equating 1 and 2 तो यहाँ पर हमारे पास dt किसके बाराबर है dt किसके बराबर है हमारे पास dm upon liver arm dt किसके बराबर हमारे पास dm upon liver arm equals to क्या हो जाएगा tau bd into n into 5 into क्या हो जाएगा dx तो अगर मैं tau bd निकालना चाहूं तो कितना हो जाएगा tau bd हो जाएगा हमारे पास dm upon liver arm into 1 upon n into pi भी आएगा ना यहापर यहापर pi भी आएगा n into pi into 5 into dx ठीक है pi भी आएगा यहापर तो कितना हो जागा आपके पास यह हो जागा n into pi into 5 upon कितना हो जागा यह हो जागा upon dx तो मैं यहाँ पर इसको मैं ऐसे लिख सकते हूँ कि tau bd equals to dm upon dx में लिख सकता हूँ dm upon dx कितना हो जागा हमारे पास change in bending moment along the span किसके बराबर होता है आपके बस shear force के बराबर होता है तो मैं यहाँ आपर लिख लेता हूँ v u upon n into pi into 5 into क्या हो जागा यह liver arm ठीक है into क्या हो जागा यह liver arm समझ में आया है तो यह क्या है हमारे पास यह हमारे पास जो bond stress जो develop हो रहा है bond stress क्या हो रहा है जो develop हो रहा है उसकी value कितनी हमारे पास v u upon n pi 5 into liver arm और liver arm मैंने आपको बताया था limiting condition में liver arm किसके बराबर होता है हमारे पास liver arm हमारे पास होता है d into j के बराबर भी होता है j क्या है आँ मेरे पास liver arm factor liver arm factor मैं आपको सुझ जा था 1 minus 0.42 into k की जो value होती है उसके बराबर होता है liver arm factor तो कहीं-कहीं पर liver arm factor को z से भी दे दिया गया होगा आपके जो भी book से पढ़ेड़े हो कहीं-कहीं पर इसको क्या बोलते है liver आपको d j से भी represent क्या होगा d into j से भी represent क्या होगा और n into pi into 5 ठीक है देखिए अगर मैं यहाँ पर बात करूँ pi into 5 pi into 5 क्या होता है आपके पास perimeter हो जाएगा pi into 5 क्या होगा आपके पास perimeter के बढ़ाबर होता है तो अगर मैं n into pi into 5 लिख रहा हूँ मतलब मैं सारे bars का मैं ले रहा हूँ तो यहाँ पर n into pi into 5 लिख रहा हूँ तो इस summation of o करके भी यहाँ पर दिया हो सकता है अलग-अलग book में ठीक है n pi 5 equals to summation of o summation of o मतलब perimeter के बारे में बात कर रहा है तो आप इसी से समाझ लेना यही वाली चीज़ को अलग-अलग book में अलग-अलग चीज़ों से आपर derive किया गया है कहीं कहीं पर liver आमको z से भी represent किया गया है क्योंकि हम generally liver आमको किस से represent करते हैं जब हम model number 2 पढ़ रहे थे तो liver आमको हमने represent किया था किस से z से तो liver आमको z से भी represent कर सकते हैं कोई book में liver आमको d j से भी represent किया होगा n into pi into 5 कुछ नहीं है आपके पास summation of क्या है वो perimeter है तो summation of o से भी वहाँ पर represent किया जा सकता है आप बस यह वाला formula याद रखेगा यह क्या आपके पास यह आपके पास जो bond stress जो develop हो रहा है ठीक है मतलब यह क्या कर रहे है आपके पास bond stress क्या हो रहा है जो आपके पास develop हो रहा है due to क्या हो रहा है आपके पास external जो loading के कारण आपके पास जो develop हो रहा है ठीक है external loading मतलब UDL लगा उसी कारण bending moment आया ठीक है और वो bending moment आया तो हमने देखा अलग-अलग bending moment अलग-अलग section पर आ रहा है कहीं पर ज्याधा कहीं पर कम है तो वहाँ पर unbalanced bending moment से क्या मिला हमें unbalanced वहाँ पर हमें tensile forces देखने को मिली और यह unbalanced tensile force के कारण क्या मिला हमें bond stress देखने को मिला और यह bond stress की value है वो किसके बराबर है V upon n pi 5 into la यह resisting power नहीं है यह external जो आपके पास आ रहा है structure पर ठीक है तो यह क्या है आपके पास this is your destroying power अब अगर बात करूँ मैं जो resisting जो power होती है एक जो resisting जो strength होती है वो किसके बराबर होती है ठीक तो यहां पर अगर मैं बात करूँ Tau Bd permissible की बात करूँ ठीक है अगर I.S.Code ने हमें दिया है Tau Bd permissible मतलब आपका जो bond जो आपका जो आ रहा है ठीक है पर्मिसिबल जो value आपको बताय गया है तो आपको again एक table में मिल जागा IS code में ठीक है वो मैं table बना देता हूँ obviously वो आपको याद करने की दरवत थी है ना उजह याद है ना आपको याद करने की दरवत है तो next आपके पास जो आता है वो क्या है आपके पास टाउ बीडी पर्मिसिबल टाउ बीडी क्या है आपके पास पर्मिसिबल यह आपका IS code में गिवन है ठीक है यह आपको क्या है आपके पास IS code में गिवन है वो जो मैंने बताया वो क्या था आपके पास इसको आप बोल सकते हो टाउ बीडी डेवलप्ड ठीक है यह क्या है आप आपको जो बता रहा हो किया आपके बाद Tau BD permissible यह IS code ने आपको जो define किया है तो यह आपको depend करता है grade में तो अगर मैं M20 grade की बात कर रहा हूँ M25 हो गया M30 हो गया M35 हो गया इसके लिए आपको Tau BD permissible जो value है वो आपको already given है IS code में तो value कितनी है आपके पास that is your 1.2 1.4 1.5 1.7 और जैसे आप आगे बढ़ाते जाओगे आपके पास Tau BD जो permissible value है वो क्या होगा आपके पास बढ़ते चला जागा यह क्या आपके पास grade of concrete है ठीक है तो यह वाला table आपको याद रखना है या फिर IS code में आप देख सकते हो इनके से अगर gate वगेरा objective की बात करें जहाँ पर आप IS code allowed नहीं है तो वहाँ पर यह वाली value आपको question में दे दिए रहेगी कि आपके पास from table इस grade के लिए आपके पास permissible आपके पास जो value है वो कितनी आपके पास 1.4 है लेकिन IS code ने एक चीज़ और बता है इसमें कि जो permissible value आप जो निकाल रहे हो ठीक है यह जो permissible value आप जो निकाल रहे हैं यह कुछ factors पे depend करता है सबसे पहला आपके पास आता है first dollar factor इसमें आपको बोल रहे हैं कि अगर आपके पास जब भी अगर आप HYSD बार जब भी आप यूस कर रहे हैं if HYSD बार्स और यूस्ट if HYSD बार्स और यूस्ट HYSD बार मतलब FE 415 या 500 की बात कर रहे हैं then increase then increase then increase tau BD permissible value permissible value by 60% by 60% इसको याद रखेगा बहुत अच्छे से याद रखेगा बहुत ही जाद अच्छे से याद रखेगा ठीक है objective का favorite zone है second second आपको बोलता है if the steel is in compression zone if the steel is in compression zone याद भी लेखेगा ना if the steel is in compression zone then increase the above value then increase the above value by 25% ठीक है then increase the above value by 25% ठीक है अगर आप compression zone वाले अगर आप बाहर के बारे बात कर रहे हो तो यह जो tau BD permissible की जो value है ठीक है यह tau BD permissible की जो value है उसको आप क्या कर लेना 25% से आगर आप increase कर देना और similarly अगर आप FE 415 या 500 या 500 यह जो भी आप लिए हो इसकी value का आप क्या कर लेना 60% आप क्या कर लेना increase कर लेना ultimately क्या होता है हमारे पास जो condition जो होती है कि वो होती है आपके पास इस वाली value को या फिर इस वाली value को जब आप increase कर दोगे depending on the condition इस वाली value से आपके पास क्या होना चीए जो developed आपने जो निकाला है क्या निकाला है आपने formula tau BD is equal to VU upon summation of perimeter into liver arm वो वाली value से क्या होना चीए आपके पास कम होनी चीए ठीक है एक और चीज़ आपन देखते हैं कि आपने जो tau BD जो निकाला developed वाले जो condition आपने निकाला है tau BD का developed वाला जो condition निकाला है वो किस पर किस पर depend कर रहा है वो 2-3 चीज़ पर depend कर रहा है सबसे पहला किस पर depend कर रहा है वो depend कर रहा है उसके shear force ठीक है सबसे पहला जो depend कर रहा है, अगर मैं tau bd permissival की बात कर रहा हूँ, sorry not permissival not developed की अगर मैं बात कर रहा हूँ, formula क्या है हमारे पास इसका, tau bd equals to v u upon n into pi 5, ये क्या हमारे पास summation of perimeter into क्या हमारे पास liver arm, तो आप यहाँ पर देखिए कि जो tau bd है जो है developed यो बात कर रहा हूँ, it is directly proportional to क्या है हमारे पास shear force है, इसका मतलब यह है कि आपके पास, जिस point पर आपको maximum shear force मिल रहा है, ठीक है, जिस point पर आपको maximum shear force मिल रहा है, उस point पर आपके पास, जो आपके पास bond stress जो develop होगा, जिस point पर maximum shear force मिल रहा है, उस point पर आपके पास bond stress होगा, वो भी क्या होगा, आपके पास maximum होगा similarly जिस point पर आपको shear force क्या हो मिल रहा है सबसे कम value मिल रही है उस point पर आपके पास जो आपके bond stress जो होगा सबसे जाधा कम value आपको देखने को मिलेगी तो इसका मतलब यह है कि अगर आप मैं बात करूंगा simply supported beam की बात करूं ठीक है simply supported beam की बात करूं अगर मैं simply supported beam बना रहा हूं अगर मैं simply supported beam बना रहा हूं ठीक है हमारे पास यह क्या है हमारे पास simply supported beam है तो यहाँ पर आपको पता है कि shear force कहां पर maximum मिलेगा आपको shear force आपको मिलेगा maximum किस point पर आपको मिलेगा इस point पर add the supports आपको क्या मिलेगा यहाँ पर add the supports आपको shear force क्या मिलेगा आपको maximum मिलेगा तो मतलब जब भी आप simply supported की बात कर रहे है तो हमें tau bd कहां पर निकालना है हमें निकालना है add the supports क्यों क्योंकि हमें वहाँ पर support में shear force की value क्या मिलेगी हमें maximum मिलेगी हमें shear force की value supports पर क्या मिलेगी हमें maximum मिलेगी बाकी जगर देखिए आप जैसे आप बढ़ते जाएंगे तो value क्या हो जाएगी आप क्या shear force क्या हो रहा है आपके पास कम होते जा रहा है और यहाँ पर shear force की value कितनी है 0 तो मतलब इस point पर about the center आपको वहाँ पर bond stress भी कितना मिलेगा आपको वहाँ पर मिल जागा आपको 0. Similarly अगर आप cantilever या फिर continuous beam की बात करें, fixed या फिर continuous beam की बात करें तो वहाँ पर आपको देखना पड़ेगा, shear force maximum कहाँ पर होता है at the point of contra flexure, at the point of contra flexure, point of contra flexure क्या होता है, जहाँ पर आपके पास bending moment क्या होता है, sign change करता है तो वहाँ पर आपके पास उस वाले point पे क्या होता है, आपके पास shear force क्या होती है, आपके पास maximum होती है, तो वहाँ पर आपके पास point of contra flexure में shear force क्या होगी, maximum होगी तो आपके बाद bond stress भी क्या होगा आपके पास, वहाँ पर भी आपके पास maximum होगा, तो जब भी आप simply support की बात करोगे, तो tau bd आप कहां पर निकाले ना, supports पर निकाले ना जब भी आप fixed continuous cantilever की अगर आप बात कर रहे हो, तो वहाँ पर आप पहले point of contra flexor को देखना, मतलब point of contra flexor में shear force कितना होगा, maximum होगा और उसी point पर क्या होगा आपके पास tau bd क्या होगा आपके पास maximum आपको मिलेगी समझ में आए यह चीज, दूसरी अगर मान लिजे यह वाला condition आपको देखने को नहीं मिला, ठीक है अगर मान लिजे आपको जो developed आपके पास जो shear stress आ रहा है वो क्या हो रहा है आपके पास यह वाला condition देखने को नहीं मिला क्या होगा आपके पास, मान लिजे यह जादा हो गया, ठीक है, यह क्या हो गया आपके पास, जादा हो गया, अब क्या करेंगे, यह वाला condition permissible, जो limit है हमारे पास, IS code ने दीए, उसको क्या कर दिया, exceed कर दिया, तो हमें क्या करना पड़ेगा, तो हम क्या करेंगे, इसकी value को हमें कम करना पड़ेगा, तो मतलब, आपके पास यह वाला जो है न, n pi 5, इसकी value को अगर मैं कम कर दिया, तो मेरी tau bt की value क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, तो अगर यह वाला condition आया, तो आप क्या कर ले न, अगर मानलेज़ आपके पास यह वाला condition आया, कि permissible से भी exceed कर दिया, तो मैं क्या करूँगा यहाँ पर, यह वाली value को मैं बढ़ा दूँगा, ताकि मेरी यह वाली value किया हो जाए इमारे पास, कम आ जाए, ठीके, तो हमेशा इसकी value को आप बढ़ा कर दे न, ताकि वह again क्या हो जाए, आपके पास tau bt क्या हो जाए हमेशा, less than किसे हो जाए, वह tau bd permissible से अब बढ़ाना कैसे तो याद रखेगा कि हमें n pi 5 को increase करना है तो आप क्या कले ले न provide for reducing for reducing the bond stress for reducing the bond stress provide more number of provide more number of smaller diameter of bars ठीक है provide more number of smaller diameter of bars यह जो n की value है यह वाली n की value को आप क्या कर देना increase कर देना ताकि आपके पास जो tau bd की value है वो क्या हो जाए आपके पास decrease हो जाए without affecting the perimeter ठीक है तो हमेशा याद रखना है जब भी आपन reduce करना है तो हम क्या करेंगे हम more number of smaller diameter of bars को हम क्या करेंगे वहाँ पर provide करेंगे ताकि tau bd की जो value है वो क्या हो जाए हमारे पास कम वहाँ पर हमें मिल जाए समझ में आया तो मैंने दो चीज़ के बारें बताया एक आपके पास जो bond stress जो develop हो रहा है दूसरी चीज IS code ने कितना permit किया है ठीक है bond stress को कितना permit किया है इसमें जो favorite zone है gate अगरा का वो कौन सा होता है आपके बास यह जो favorite zone है वो आता है यह दोनो point यह दोनो point आपको एक दम अच्छे से by heart होने चीए ठीक है यह जो दोनो जो point है competitive exams के बहुत ही favorite zone है वो वो है यह वाले कि अगर आप HYSD bar use कर रहे हो तो 60% आप क्या कर देना उसको increase कर देना अगर आप compression zone में डाल रहे हो तो आप क्या कर देना उसको आप उसको 25% increase कर देना for example मैं FE कौन सा यूज कर रहे हो मैं FE 415 यूज कर रहे हो किसके लिए मैं M25 के लिए यूज कर रहे हो M25 के लिए यूज कर रहे हो तो मेरा Tau BD permissible जो रहेगा मेरा Tau BD permissible जो रहेगा किसके लिए M25 के लिए पहले कितना था हमारे पास 1.4 था अब मैं क्या करूँगा उसको मैं 1.6 से भी multiply कर दूँगा मतलब मैंने क्या कि उसको 60% मैंने वहाँ पर increase कर दिया तो कितना हो जाएगा हमारे पास हमारे पास जो value आजाएगे वो कितनी हो जाएगी that is your 2.24 MP ठीक है कितना हो जाएगा ये 2.24 MP similarly अगर मैं बोल रहा हूँ कि मैं ये FE415 को मैं compression zone में डाल दिया ठीक है मैं compression bar की मैं बात कर रहा हूँ तब आपके पास यही M25 grade के लिए तब अगर मैं बात करूँ M25 तो कितना होता था 1.4 FE415 यूज कर रहा हूँ तो मतलब 60% increase कर दिया साथी साथ मैं बोलो compression zone कि मैं आपके पास analyze कर रहा हूँ मैं उस bar को मैंने कहां पर डाले है compression zone में डाले है तो again मैं इसको क्या करूँगा 25% again मैं और increase कर दूँगा तो कितना हो जा गई है इसकी जो value मिलेगी हो कितनी मिलेगी 2.8 MP ठीक है तो यहाँ पर आपको यहाँ पर आपको देखना पड़ेगा अगर आपके पास HYSD बार है तो 1.6 से multiply कर देना अगर आपके पास HYSD बार है साथी साथ आपने compression zone में भी डाला है काप सिर्फ क्या कर देना आप उसको 1.25 से भी और multiply कर देना लेकिन मान लीजिए आपने HYSD बार नहीं उसकिया FE 250 उसकिया लेकिन FE 250 को आपने compression zone में डाल दिया तो यह 1.4 into क्या हो जाएगा 1.25 हो जाएगा वहाँ पर आप 60% से increase नहीं करोगे सिर्फ compression zone में डाला है तो आपने वहाँ पर सिर्फ 25% से वहाँ पर आप increase करेंगे समझ में आए इस सारी चीज़े टाओ बीडी जो develop हुआ है किनकी वज़े से हुआ है कैसे हुआ है उसके बीचे का concept उसके बीचे का fundamental और यह कि आपके पास टाओ बीडी आपके पास जो permissible है इस सारी चीज़े समझ में आई तो इन ही चीज़ों से आपको क्या करना है analyze करना है bond stress को ठीक है चलिए question देखते हैं अपन यहाँ पर आपको बताया गया simply supported beam बद आपको बताया गया है यहाँ ठीक है यह beam है आपके पास simply supported beam है width कितना है 300 mm total depth जो है 500 mm cover यहाँ पर 50 mm देती है गया है यहाँ पर दो reinforcement bar है कितना 25 mm के ठीक है tension zone में डाले गया है आपको बोला गया the beam is subjected to a load of 30 kN per meter excluding self-fit ठीक है simply supported की बात की गया है तो मतलब आपके पास जो beam है वो कैसा आपके पास simply supported beam है simply supported beam है उसमें आपका जो UDL है वो कितना आपके पास 30 kN per meter excluding self-fit बोला गया मतलब यह जो आपके पास जो load जो दिया गया है यह क्या आपके पास live load आपको दिया गया है आपको बोला check for bond stress यहाँ पर आपको bond के बारे में check करना है check की condition में आपको बताया था कि आप जो developed जो bond stress निकालोगे पर क्या होना चाहिए आपके बास less than होना चाहिए bond stress permissible से permissible आपका IS code में जो allow करता है use आपको बोला गया M20 grade of concrete and Fe415 grade of steel ठीक है सबसे पहले आपन देखते है यहाँ पर कि अगर मैं इसकी बात करूँ कि simply supported हैं तो यहाँ पर reaction develop होंगे ठीक है यहाँ पर क्या होगा reaction develop होगा अच्छा length तो यहाँ पर दिया नहीं है length यहाँ पर आप लिए 5 meter ठीक है length कितना बोला गया इसमें 5 meter आपको बोला गया तो यहाँ पर अगर मैं total load की अगर मैं बात करूँ तो load किसके किसके बराबर होगा यहाँ आपके बार dead load प्लेस आपके पास जो live load आएगा तो live load तो आपको दे दिया गया कितने का live load आपको दे दिया गया कितने का 30 का 30 kilo newton पर meter का similarly अगर मैं dead load की बात करूँ तो dead load का मैंने आपको last minute जब share का वो बता रहा था तब वो आपको बताया था कैसे निकालना है 25 into area of आपके पास जो RCC है cross section कितना है आपके आप 0.3 into 0.5 0.3 into 0.5 तो कितना हो जाएगा आपके पास calculate करीए इसको 15, 25 इसको calculate करीए कितना आ रहा है यहापके पास आ रहा है कितना 3.75 kilo newton पर meter तो दोनों को मैंने add कर दिया तो कितना हो गया 3.75 plus 30 तो यह हो गया हमारे पास 33.75 kilo newton पर meter तो यहाँ पर मैंने additional dead load भी मैंने देखा और दोनों को मैंने देखा तो total में पर जो अब जो में पास जो load आ रहा है वो कितने का रहा है में पास 33.75 का ठीक है 33.75 का क्या हो रहा है मेरे पास live load plus dead load total आ रहा है अब अगर मैं shear force की बात करूँ तो मैं आपको बताया तो maximum shear force की बात करूँ तो वो simply support में कहा पर मिलते है हमें add the supports तो यहाँ पर every by two कितना आपके पास 33.9 इनटू L कितना आपके पास five by कितना हो जागा आपके पास two कितना रहा है यह आपके पास धार क साई है 84.375 but मुझे क्या निकालने है मुझे ultimate shear force ची है तो 1.5 से multiply कर दिया हमे कितना हो गया 83.375 इसकी value कितनी हो गई into 1.5 तो यह हो गया आपके पास 126.56 kilonewton ठीक है यह कितना आपके पास this will be your 126.56 kilonewton तो समझ में आया है हमें क्या निकाल लिया हमने यहाद शियर फोर्स निकाल लिया शियर फोर्स के लिए जो भी condition हमें दी थी वो condition को हमने put करके यहाँ पर सिर्फ live load दिया था तो dead load हमने खुद से निकाल के total हमने intensity निकाला और वो intensity से हमें पता है कि support में क्या होता हमें maximum shear force मिलता है अगर आप SMD बनाओगे तो यहाँ पर maximum मिलेगा फिर आपके पास center में क्या मिलेगा वो zero मिलेगा और last again maximum आपको मिल जागा shear force चलिए हमें क्या निकाला है सबसे पहले देखना है हमें tau BD developed हमें आपके देखना है tau BD developed कितना है तो इसका formula कितना होता आपके पास tau BD का यह होता है आपके पास VU upon sorry यह कितना होता है आपके पास VU upon n pi 5 into क्या हो जाएगा आपके पास liver arm ठीक है अब आपके वो आपके बारे हम कुछ बता है का नहीं बता है तो मैं यहां पे क्या ले ले लूंगा Limitting Condition मतलबarla क्या होट एगा बारे पास d in t enjoy ठीक है चले यह put करतें यहापर और आपको यहां पर diameter के बारे में बता है हाँ बिल्कुल बता यहां ले कितना है आपके पास 250 mm number of parts कितने हैं हमारे पास 2 तो वी यू कितना है हमारे पास वी यू आ गया 126.56 किलो न्यूटन अपन number of parts कितने हमारे पास 2 into pi into diameter कितना हमारे पास 25 mm mm में रख रहा हूं तो किलो न्यूटन को आप न्यूटन में चेंज कर दो into liver arm, liver arm बताइए, liver arm कितना हो जायागा, liver arm हो जायागा हमारे पास d into j, d कितना होका आपके पास total depth-effective cap a small d कि पास effective depth है, तो 500-50 कितना हो जायागा 450, तो ये कितना हो जायगा हमारे पास 450 into अगर मैं J की बात करूँ तो J क्या होता है हमारे पास liver arm factor, model number 2 में जाएए वापस, कितना हो जाएगा 1 minus 0.42 into K अब K की value F e 415 के लिए कितनी होती है 0.48, तो यह होते हैं 1.42 into 0.48 तो यहां से आप solve करोगे तो कितना जाएगा आपके पास 0.79 round आजाएगा तो यहां साब इसको 0.8 ले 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 लिवर आमको तो यह कितना हो जाएगा आपके पास 450 into 0.8 ठीक है, कितना हो जाएगा यह है इसको आप solve करिए इसको आप solve करिए तो कितना हो आपके पास this is your 2.26 MPa ठीक है, यह कितना हो आपके पास 2.26 MPa यह के आपके पास यह आपके पास bond stress जो आपके पास develop हो रहा है, ठीक है, यह आपके पास जो develop जो हो रहा है वो bond stress कितना है strength नहीं है, resisting नहीं है, जो आपके पास जितना चाहिए body stress कितना आपके पास 2.26 MP सिविलरली अगर मैं सेकेंड अगर मैं टाउ बीडी पर मिसिवल के अगर मैं बात करूं ठीक है पर मिसिवल के मतलब आपके पास जो एलावेबल है आई-इस कोड तो टाउ बीडी गया इसको मैं तुकिन कर दोणगा m245 155 माही फार के पास है तो किया कर दूंगा इसको मै अगर 60% से क्या कर दोगा मैं increase कर दोगा और आपके पास steel यहां पर tension में compression में steel आपके पास जिसको हम analyze कर रहे है वो आपके पास tension में है कि compression में obviously tensions होने 25% से मैं increase करूँगा क्या नहीं वहाँ पर आप 25% से increase आप नहीं कर सकते यह कितना हो जाएगा 1.2 x 1.6 कितना होता है आपके पास this will be your 1.92 MPa यह कितना हो जाएगा आपके पास 1.92 MPa अब मैंने क्या बोला था कि हमारे पास tau bd जो develop किये है जो develop हो रहा है it should be less than होना चाहिए कि इसे permissible value से कम होना चाहिए stress जो develop हो रहा है वो permissible stress से क्या होना चाहिए हमेशा कम होना चाहिए बट यहाँ पर आप देखोगे तो वो कितना रहा है 2.26 it is not less than कितना 1.92 तो यहाँ पर क्या हो रहा है मेरे पास bond में क्या हो जा रहा है मेरे पास failure देखने को मिल रहा है ठीक है मतलब यहाँ पर bond पर जो check करने के लिए बोल रहा है तो मतलब मुझे यहाँ पर क्या देखने को मिल रहा है कि यहाँ पर bond पर क्या हो जा रहा है वो fail हो जा रहा है क्योंकि आपका जो bond stress जो था वो maximum कितना ले सकता था लेकिन हमारे पास जो stress आ रहा है वो कितना रहा है हमारे पास 2.26 यहाँ पर देखने को मिल रहा है तो मैंने क्या बोला था अगर इस condition में अगर आपके पास नहीं मिला तो हम क्या करेंगे इसकी value को हमें कम करना पड़ेगा तो कम कैसे करेंगे टाओ बीटी डेवलप जो है अगर मैं बोलू इसको कम करना है तो कम करने का मैंने आपको क्या बताया था कि आप इसकी value को बढ़ा दीजे पेरिमीटर वाली value को बढ़ा दीजे तो टाओ बीटी क्या हो जागा आपके पास कम मिल जागा अब देखिए यहाँ पर हमें पेरि स्मॉल डामीटर के बार्स को ले लेना अब कैसे करना है वो समझे हमारे पास अगर मैं AST अगर मैं निकालू AST कितना है मारे पास दो बार है किसके 25 mm के तो area निकालूँगा तो कितना हो जागा पाइब 4 इंटू 25 का square ठीक है area of अगर मैं tension reinforcement बोलूँ तो कितना हो जागा 2 इंटू 5 इंटू 25 का square तो कितना हो जागा वो पुट करिए तो value कितनी मिलीगे आपको 981.75 mm square ठीक है area of reinforcement जो आ रहे है वो कितना आ रहे है 981.75 mm square अब मैं क्या बोल रहा हूँ मैं बोल रहा हूँ कि आप क्या करिए perimeter बढ़ा दीजें ठीक है यह वाली जो value है मैं बोल रहा हूँ number of bars को बढ़ा दीजें और smaller diameter के bars को रख के ठीक है diameter को आप छोटा करिए number of bars को बढ़ा दीजें तो आपका जो tau bd है वो क्या हो जागा कम हो जागा without affecting the area of reinforcement ठीक है तो यहाँ पर हमने क्या किया था यहाँ पर हमने two bars of 25 mm लिए थे मैं क्या बोल रहा हूँ for reducing for reducing tau bd developed increase n of smaller diameter increase n of smaller diameter तो मैं छोटा diameter ले रहा हूँ तो मैं चलो विए बार देखता हूँ provide मैं कर रहा हूँ कितना 16 mm bars को मैं क्या किया 16 mm bars को मैंने provide किया तो AST कितना है हमारे पास 981 AST कितना होता है हमारे पास n into 5 by 4 into कितना होगा हमारे पास 16 का square और AST की value कितनी है 981.75 981.75 तो यहां साब मैं को number बताईए number और Bars कितने हो जाएंगे अगर आप 16 mm bars को अगर आप provide कर रहे है ठीक है अगर आप 16 mm के bars को अगर आप provide कर रहे है तो कितने number और Bars provide करेंगे without changing the area of reinforcement तो कितने number of provide provide करेंगे 981.75 into 4 divided by 16 square upon pi कितना आजाएगा आपके पास यह आपके पास आजाएगा 4.88 4.88 आ रहा है मतला मैं किता ले लिया इसको मैं ले लिया 5 number of bars मैंने ले लिया भीक है अब अगें क्या करbaneंँ तव बीडी निकाल रहा हूं तव बीडी निकाल रहा हूं देखिए मैं AST को अल्मोस्ट मैंने same ही रख़ए AST को मैंने change नहीं किया है मैंने change क्या किया है उसके पहले जो 2 number of bars जो थे अब मैं कि आप provide करो मैं 5 number of bars provide कर रहूँ ठीक है 5 number of bars provide करूँगा तो वहाँ पर अपन देखेंगे कि tau bd की new value है वो कितनी आएगी ठीक है tau bd की new value है वो कितनी आएगी तो यहाँ tau bd कितना हो जाएगा v u upon n pi 5 into क्या हो जाएगा d j तो v u कितना है हमारे पास v u कितना निकाले है हमने 126.56 126.15 126.56 into 10 to the power 3 upon number of bars अब मैंने किता लिया 5 number of bars लिया है कितने mm के 16 mm के into d कितना हमारे पास 450 into कितना हो जागा ये 0.8 तो आप यहाँ से इसको solve करना आप यहाँ से इसको solve करेंगे तो आपके पास जो value हैगी वो कितनी हैगी इसको solve कर लिए आप एक बार मैं फोन से यूज कर रहा हूँ आप कैल्सी में यूज करोगे तो बहुत जल्दी आ जाएगा कितना रही है 1.39 MPa कितना रही है 1.39 MPa तो देखिए पहले कितना रहा था हमारे पर 2.26 something कुछ आ रहा था अब मैंने क्या किया यहाँ पर मैंने नंबर और बार्स को मैंने जैसी increase किया with shorter amount of smaller amount of diameter तो यहाँ पर मैं को टाव बीडी क्या देखने को मिल गया है मुझे lesser value देखने को मिल गई कितनी 1.39 MPa और हमारे पास टाव बीडी परमिसिबल कितना है 1.92 तो देखिए जैसी आपने यहाँ पर छोटे diameter और बार्स को जैसी आपने डाला तो number और बार्स क्या हो जाएगे increase हो जाएगे without changing the area of reinforcement ठीक है तो यहाँ पर क्या हो गया अब आपके पास टाव बीडी आपने जो develop हो रहा है it is less than क्या है आपके पास टाव बीडी परमिसिबल ठीक है तो अब क्या होगा आपके पास अब इस condition में जब आप पांच number और बार्स जालेंगे किसमे 16 mm diameter के तो क्या होगा आपके पास condition क्या हो जाएगा आपके पास satisfy हो जाएगा कैसे क्योंकि देखिए दो नंबर और बार्स है आपने पुरा RCC में सिर्फ दो नंबर के सिर्फ दो बार्स जाले तो obviously जो bond जो होगा concrete और RCC का जो bond है वो कम एरिया पर होगा लेकिन अगर वहीं पर घरागा फाइव बार्ट जाल दी ये तो वहाँ पर अगर आप देखोगे तो हर स्टील के स्राउंडिंग में क्या हो रहे है तो आपके पास better क्या होगा आपके बांगे तो stresses क्या होगे वहाँ पर कम आएंगे ठीक है तो वही नंब पास जो diameter भली कम हो वो चल जागा लेकिन length क्या हो जाएगी जो penetrate हो रही है concrete के अंदर वो क्या हो जाएगी जादा हो जाएगी तो वो क्या हो जाएगा काफी easy आपके पास strength आपको काफी अच्छा महाँ पर मिल जाएगा समझ में आए कैसे करना है अगर आपके पास developed अगर मिल जाएगी reduced होके मिल जाएगी अब आप compare करोगे तो वो परमिसिबल से क्या हो जाएगा वो कम value आपको वहाँ पर मिल जाएगी ठीक है तो इसी टाइप से आपको question को attempt करना है bond का भी है और भी चीज़े बच्ची है development लेन तो गेरा वह आपन देखते है next lecture में ठीक है चलि अजह चलिए लेनयग झापकोस में ऊक्य को जाएगी medios जाएगी डाता है कर दो सकते हैं